बागेश्वर वाले बाबा आ रहे हैं तो पर्चा खोलेंगे, इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं?
नहीं नहीं, कोई पर्चा नहीं खोलेंगे, वो केवल दर्शन करने के लिए आ रहे हैं।
दस लाख लोगों की भीड़ लगने वाली है प्रतिदिन और पचास हजार लोग डेली भोजन करेंगे यहाँ पे। इतने बड़े भव्य आयोजन में किसका सबसे ज्यादा योग?
चौदह तारीख को जो कलश यात्रा है उस पर पुष्प वर्षा हेलीकॉप्टर से होगी, जो हेलीकॉप्टर सब महात्माओं को लेके आएगा और वापस छोड़ वापस एयरपोर्ट तक छोड़ के आएगा।
जी जी।
दस हज़ार लोगों के निवास की व्यवस्था रखी गई है।
अच्छा
जगत गुरुओं के द्वारा राम कथा और भागवत कथा का आयोजन है।
ये भी आया है कि हथुआ पैलेस में लोगों को ठहरने के लिए व्यवस्था कराया गया। श्री अनिरुद्धाचार्य जी महाराज आने वाले हैं, उनका प्रवचन होगा या नहीं? बिहार के गोपालगंज वासियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि बिहार में पहली बार बागेश्वर वाले बाबा यानी कि धीरेन्द्र शास्त्री जी आने वाले हैं। 700 साल पुराना श्री राम जानकी मंदिर का जीवन उद्धार होने जा रहा है, अतिरुद्र महायज्ञ होने जा रहा है, जहां पे देश के तमाम संत महासंत लोग लोगों का आगमन होने जा रहा है। आपसे बता दें कि श्री राम भद्राचार्य जी का आगमन होने जा रहा है, शंकराचार्य जी का आगमन होने जा रहा है, अनिरुद्धाचार्य जी महाराज का आगमन होने जा रहा है, उनके साथ साथ योगी आदित्यनाथ जी का भी आगमन होने जा रहा है। यहाँ पे महाराज जी हैं, इनसे कुछ बातें करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले राधे राधे बाबा।
राधे राधे।
अच्छा, इतना बड़ा महायज्ञ होने जा रहा है, इसमें कौन कौन अतिथि के रूप में आ रहे हैं?
देखिए, बहुत अतिथियों का लिस्ट है, 500 अतिथियों के लिस्ट है।
जी जी।
समस्या ये है कि एक का नाम रखो, दूसरे का नाम नहीं रखने से उन लोगों को कष्ट होता है, तो ये ठीक विषय नहीं है। आमंत्रित अतिथियों का लिस्ट बहुत बड़ा है, वो सबके बोर्ड बैनर्स लगे हुए हैं, आप उन लोगों को वो ठीक है, बहुत बढ़िया।
अच्छा, श्रद्धालुओं का ये कहना है कि बागेश्वर वाले बाबा आ रहे हैं तो पर्चा खोलेंगे, इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं?
नहीं नहीं, कोई पर्चा नहीं खोलेंगे, वो केवल दर्शन करने के लिए आ रहे हैं।
जी जी।
जैसे आप सभी दर्शन करने के लिए आ रहे हैं, वैसे वो भी दर्शन करने का के लिए आ रहे हैं।
जी जी।
उनसे हम निवेदन करेंगे कि अगली बार कोई एक समय दें भाई यहाँ पर्चा खुले, ये हम निवेदन करेंगे उनसे।
जी जी।
अभी हमको लगा कि भाई बड़ा चर्चा हो रहा है उनका, ज़रूर उनके लिए निवेदन करना चाहिए।
जी जी।
कलश यात्रा से वापस लौटने के बाद सबका सम्मान होगा और सारे बच्चों को प्रसाद की बेहतर व्यवस्था रखी गई है।
जी जी। अच्छा, दूर दराज से जो लोग आने वाले हैं, मान लीजिए अतिथि के रूप में लोग आते हैं, तो उनके रहने के लिए क्या व्यवस्था कराया गया है?
दस हज़ार लोगों के निवास की व्यवस्था रखी गई है। जो महात्मा हैं, जो महापुरुष हैं, जो निवास करने वाले लोग हैं, उनकी व्यवस्थाएं हैं और प्लस दस हज़ार लोगों को,
जी जी। दस हजार लोगों की रहने की व्यवस्था है यहाँ पे।
हाँ हाँ, दस हज़ार
अच्छा, जगह कहाँ है, व्यवस्था कहाँ कराया गया है अगर कोई अतिथि आते हैं उनके रहने के लिए?
वहाँ लिखा हुआ है विश्रामालय।
सुनने में ये भी आया है कि हथुआ पैलेस में लोगों को ठहरने के लिए व्यवस्था कराया गया है।
जो बड़े महापुरुष हैं, जो कि यहाँ क्लाउड कंट्रोल नहीं हो सकता, बड़े जो लोग हैं उन लोगों के लिए वहाँ आवश्यक है कि उनको सेफ्टी और सिक्योरिटी व्यू से उन लोगों को रात्रि विश्राम के लिए वहाँ रखा गया है।
जी जी। जी जी। जी। जी जी। अच्छा, पहले दिन से हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा हो गई क्या?
हाँ जी, हाँ जी, पहले दिन से हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा होगी और रोज़ हेलीकॉप्टर सब महात्माओं को लेके आएगा और वापस छोड़ वापस एयरपोर्ट तक छोड़ के आएगा।
जी। अच्छा, श्रद्धालुओं का ये भी जानना है कि पहले दिन किन की कथा होगी?
सर्वप्रथम जगतगुरु रामानुजाचार्य विद्या भास्कर जी के द्वारा पंद्रह तारीख से और सोलह तारीख से आपके जगतगुरु निम्बारकाचार्य श्री श्री जी महाराज के द्वारा।
जी जी। जी जी। जी जी। और अ, समय कितना बजे से कथा चालू होगा?
देखिए, ये वही स्थल है जहाँ पे सवा करोड़ पार्थिव शिवलिंग पूजन होना है।
आपसे बता दें कि बिहार के गोपालगंज में पहली बार सवा करोड़ शिव पार्थिव लिंग की अ, पूजा पूजन होने जा रही है। यही यही वो स्टेज है जहाँ पे सवा करोड़ पार्थिव शिवलिंग की अ, पूजन होने जा रही है।
अतिरुद्र महायज्ञ का जो पंडाल है, यज्ञ स्थल है, वो सामने वाला आपका अतिरुद्र महायज्ञ का कथा स्थल है, पंडाल स्थल है जहाँ अतिरुद्र महायज्ञ होगा।
जी जी। जी जी। जी जी। यहीं पे संत लोगों का सम, अ, सम्मेलन होगा।
नहीं, संत सम्मेलन वहाँ होगा जो आप मुख्य पंडाल देख रहे हैं, कथा और पंडाल वो है।
जी जी। जी जी। जी जी।
यहाँ तो केवल यज्ञ होगा, आहुतियाँ दी जाएंगी, हवन होगा।
जी जी। श्री अनिरुद्धाचार्य जी महाराज आने वाले हैं, उनका अ, प्रवचन होगा या नहीं?
नहीं, वो भी दर्शन करने के लिए आ रहे हैं, थोड़ी समय रुकेंगे और वापस चले जाएंगे, इसलिए उनका कोई कथा उनका नहीं है।
जी जी।
कथा तो हमारे जब देखिए, ये आपके चैनल पे हम दिखा रहे हैं, इन दोनों महापुरुषों का ही कथा है जो जगतगुरु विद्या भास्कर जी महाराज के द्वारा और जगतगुरु निम्बारकाचार्य जी महाराज के द्वारा, तो दो हमारे जगत गुरुओं के द्वारा राम कथा और भागवत कथा का आयोजन है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी जी।
इसके अलावा देश भर के समस्त महापुरुषों को आमंत्रित किया गया है, पाँच सौ महात्माओं महापुरुषों को आमंत्रित किया गया है, जिसमें देखिए कितने लोग पधार रहे हैं।
जी जी। अच्छा, सुनने में ये भी आ रहा है कि 10 लाख लोगों की भीड़ लगने वाली है प्रतिदिन और पचास हजार लोग डेली भोजन करेंगे यहाँ पे। इतने बड़े भव्य आयोजन में किसका सबसे ज्यादा योगदान है?
सबसे बड़ा योगदान हमारे, देखिए योगदान क्या कहा जाए, एक्चुअली वो फाउंडर हैं हमारे महाराजा बहादुर हथुआ, जो इस मठ के फाउंडर भी हैं, उनके द्वारा बहुत बड़ा सहयोग किया गया है और ये सारी व्यवस्थाओं में जो उनकी भूमिका है वह सर्वोपरि है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी। जी जी। जी जी।
उससे विशेष, उनसे ज़्यादा विशेषता है और, और योग्यता और किसी के बारे में शब्दों का चयन नहीं किया जा सकता। इसलिए सबसे विशेष हमारे अगर उनको धन्यवाद या राधे राधे शब्द का संबोधन दिया जाए, सबसे विशिष्ट सम्मान दिया जाए, विशिष्ट श्रद्धा रखा जाए, तो वो हमारे महाराजा बहादुर हथुआ जी।
अच्छा, हेलीपैड का व्यवस्था कराया गया है, देख रहे हैं काफी तेजी में हेलीपैड का व्यवस्था कराया जा रहा है। आखिर हेलीपैड का क्या जरूरत पड़ गया यहाँ पे?
हेलीपैड की ज़रूरत इसलिए है कि जो इतने बड़े बड़े महापुरुष आ रहे हैं, वो लोग के पास समय का अभाव है, तो एयरपोर्ट से यहाँ तक आने के लिए दो घंटे, ढाई घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे का समय बाई रोड लगेगा, तो हेलीकॉप्टर होगा तो पाँच दस मिनट में उनको ले आएगा, फिर ज़्यादा समय वो यहाँ दे पाएंगे और पुनः वापस।
मतलब जितने भी संत लोग आएंगे जिनके पास समय की का अभाव है वो लोग हेलीकॉप्टर के द्वारा आएंगे और हेलीकॉप्टर के द्वारा उनको छोड़ा भी जाएगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। और चौदह तारीख को जो कलश यात्रा है उस पर पुष्प वर्षा हेलीकॉप्टर से होगी, जिसमें हमारे सारे मठ का नया निर्माण हुआ है, तो मठ के ऊपर पुष्प वर्षा होगी।
जी जी। जी जी। अच्छा, एक हजार क्विंटल फूल लाया जा रहा है, उसका क्या होगा?
पुष्प वर्षा होगा ना, बता।
पुष्प वर्षा होगा।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, बहुत सारी म...
जैसे राम जन्मभूमि में राम मंदिर के ऊपर पुष्प वर्षा किया गया, वैसे ही आपके इस मंदिर पे भी, राम मंदिर ये भी है तो राम मंदिर पे भी पुष्प वर्षा होगी।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी।
जी।
अच्छा, कहीं ना कहीं बिहार के बहुत सारी महिलाएं हैं, बहुत सारी बहनें हैं जो इस कलश यात्रा में शामिल होना चाहती है, तो कितना बजे से आए कि इस कलश यात्रा का कलश यात्रा में शामिल हो जाएंगे।
जी जी जी, कलश यात्रा में सभी बच्चियों को, सभी महिलाओं से निवेदन है कि आप सभी सात बजे तक आ जाएं ताकि सुविधाजनक तरीके से आप लोगों को कलश प्राप्त हो सके और आप लोग सुव्यवस्थित जा सकें।
जी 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 जी।
तो वैसे सारी व्यवस्थाएं बहुत बेहतर है, बहुत बढ़िया है। आप लोग समय से आप लोग आइए, सात बजे आएंगे। यहीं सबके भोजन की व्यवस्था, सबके सम्मान की व्यवस्था यहाँ रखी गई है।
अच्छा, इतना भारी यज्ञ कराने का उद्देश्य क्या है? लोगों को आ, क्या?
लोक कल्याण, लोक कल्याण, लोक कल्याण, लोक कल्याण।
जी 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 जी, कहीं ना कहीं इससे लोगों का विकास होगा, गांव में शांति होगी, फैलेगी।
इसके अलावा जी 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 जी।
अच्छा, और आने वाले जितने भी श्रद्धालु हैं उनके बारे में क्या कहना चाहते हैं? जो
आइए आइए, आप सबका स्वागत है, अभिनंदन है। इन महापुरुषों का स्वागत करें, अभिनंदन करें। राधे राधे।
राधे राधे। तो दोस्तों बता दें अभी बिहार के गोपालगंज जिला के रामनगर गांव में है और यहाँ पे भव्य आयोजन हो रहा है जिसमें देश के तमाम संत महासंत जिलों का आगमन होने जा रहा है। यहाँ पे बता दें यहाँ पे यज्ञ होगा और संत लोगों का सम्मेलन होगा। तो आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग अपना कीमती समय निकाल के और आए और यहाँ इस यज्ञ का हिस्सा बने। कहीं ना कहीं सनातन को लेकर सभी लोग जागरूक हैं और इस यज्ञ का हिस्सा बन रहे हैं। तो आप लोग भी आए और भारी संख्या में आए और अपने परिवार के साथ आए और इस भव्य आयोजन का हिस्सा बने। तो आप देख रहे हैं BABLU Pandey Act कैमरामैन छोटू के साथ। जय हिंद दोस्तों।